ओके ता नमस्ते आदा मुस्त्रिया काल मैं हूँ C.A. Sankar Pka Anstya स्वागत है आपका इस नए सेशन में इस नए दौर में जहां पे आप स्टार्ट करने वाले हैं आपका C.A. Intermediate का most important topic जिसका नाम है cost and management accounting C.A. Inter new batch by C.A. Sankar Pka Anstya क्या आप कुछ नए सेखने के लिए तैयार है then let's get started guys super duper excited हूँ है इस बैच के लिए trust me and I'm sure बहुत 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 मजाने वाला है so यही यहां पे मेरे साथ जुड़ गया है मेरे बहुत सारे दोस्त from all over the country ठीक है I'll not specifically name but if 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 we can see तो कहां कहां से लोग है so Delhi, Kota Rajasthan, Bihar, Ajmer, Nagpur, Chandrapur, Somnath, Jaipur, Mumbai, Karyana so on and so forth the list is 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 endless wow so क्या बोलते हो पुब्लिक excited हो CA Foundation का exams तुम लोग ने clear कर लिया है and time to rock the sessions very important topic and क्यों important है वो मैं आप लोग को दीरे दीरे बताते जाओंगा but yes but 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 उसके पहले क्यों ना मैं अपने बारे में कुछ आप लोग को बता दूँ so that we are connected from day one सब से important चीज़ जो मैं को आप सब लोग से चाहिए रहेगी throughout the sessions is that everybody has to be participative ठीक है जितना आप मेरे साथ communicate करोगे उतना अपने sessions में मजाएगा and the better we will be able to be productive तो एक वादा आप लोग को मुझे करना है that yes sir one we will be 100% attentive and communicative and दूसरा sir we will try to be 100% present in all the lectures देखो जोश जोश में start तो सब करते हैं बट फिर वो ही है जो consistently उसको ले जा पाता है ना बस वो ही सिकंदर कहलाता है so 101% आप इंटर फर्स अटेम में clear करेंगे बस follow करते रहे है जैसे जैसे मैं आपको बताते जा रहू सारी चीजे and I'm sure you guys are going to crack it but दो चीजे मेरको आप लोग की तरफ से चाहिए guys please वादा कर रहे ह हो ना एक non-stop communication during the lectures one that's the most important thing and दूसरा consistency discipline के yes आज मुझे lecture attend करना है मतलब करना ही है और मैं आपको बोल रहा हूं starting के 10, 12, 15 lectures में तो full 100% attendance होगा but उसके बाद जो consistent रह पाएगा मैं आपको बताता हूं वो ही आगे तक consistently exam को clear भी कर पाएगा this is what my experience of so many years of teaching of so many years of being a student tells me guys ठीक है so game उधर ही change होता है yes so ठीक है so communication अपन करेंगे two-way communication और specially यह देखो कैसा है online lecture है ठीक है चलो live में तो आप सो रहे हो जाग रहे हो आपका ध्यान है कि नहीं I have a way कि मैं आपको देख के बता सकता हूं अब यहां पर all of us are online तो discipline मैं maintain करवाओंगा excitement मैं लेकर आओंगा हर session में उसके लिए आपको टेंशन लेने के जरुद नहीं है बस आजाना बाकी tension की बात है ही नहीं और lecture का time है 224 30 तो time तो मैंने ऐसा choose किया है कि आहां लंच के बाद या तो इस पार सो जाएंगे या उस पार बहुत अच्छी तरह से पढ़के जाएंगे तो पता आपको मैंने क्यों यह timing चूज किया क्योंकि मुझे पता है यह time पर सबको नीन दाती है बट मुझे अपने lecture पर इतना confident है कि आपको ना सोईंगे ना सोने देंगे ठीक है so that's that's the whole thought process तो चलो आप start करते है starting के एक दो session एकदम light रखूंगा मैं मजाएगा आपको and फिर दिरे दिरे technicalities of this subject में अपन जाएंगे ठीक है बट उसके पहले यह सब चीजों के बारे में मैं discuss करूं in detail क्यों ना उसके पहले अपने बारे में कुछ चीजे बता दूँ मैं आ एक सोने पे सुहागा वाली बात हो गई है तो so let me give you a small introduction of myself so मेरा नाम है C.A. संकल कांस्टिया नाम तो सुना होगा से नोडीटा हाँ है so yes by profession I am a chartered accountant and I am a company secretary as well मैंने C.A. और C.S. दोनों साथ में अपना studies किया था I am from Mumbai so Mumbai में graduation मेरा N.M. College नर्सी मों जी College करके है वहां से हुआ था and बस वही टाइम पे सपने देख लिये थे कि yes C.A. करना है and इस तरह से करना है कि दुनिया याद रखे आज से अगर 15 साल पहले मैं अपनी बात करू तो 12-15 साल पहले की बात करू तो मैं भी आपकी जगा पर ही बैठा था ठीक है आखों में सपने लिये घर से हम चलतो दिये जाने ये राहे अब ले जाएंगी कहां राहे बहुत अच्छी रही है और मंजिल जो C.A. की मंजिल थ जो मेरी situation थी you are exactly at the same place right sir आपको इंटर में कितने attempt लगे थे good question so मेरा इंटर first attempt में clear हो गया था and कैसे हुआ था वो tips and tricks आप लोग के साथ मैं जरूर शेर करते रहा ठीक है so myself C.A. C.A. S. अंकल कांस टिया profession से as I told you Chartered Accountant and मैंने जब C.A. complete किया तो सर आपने C.A. करने के बाद सीधा job करना किया आपने किया या आप सीधा teaching में आ गए तो मैं आपको मेरी story सुना हो सुना चाहोगे मेरी story C.A. बनने के बाद मैंने क्या किया था yes yes Shubham okay so once I completed my Chartered Accountancy जहां से सुना मेरे को हमेशा teaching का ही काफी shock था I always wanted to be in this field और मैंने C.A. final में तब था जब मेरे थोड़े students को पढ़ाना चालू कर दिया था और friends को पढ़ाता था तो मुझे काफी teaching का एक passion था बट मेरे घरवालों ने बोला यार C.A. हो गया है C.S. हो गया है निकल गया है तेरा first attempt में मेरा almost एना graduation तक C.S. complete भी हो गया था और C.A. भी भाइद है जो बिफोर 22 I was already a Chartered Accountant तो गरवालों ने बोला यार इतना अचा डिगरी लिया है तो सीधा teaching में क्यों जा रहा है थोड़ा time at least market का job का experience तो ले देख तो सही तूसे क्या तेरा तोड़ा personality भी develop हो जाएगा and students को जब पढ़ाएगा तो they will also get a better idea of practical world मुझे यह idea बहुत अच्छा लगा and that is when I joined J.P.Morgan world की सबसे बड़ी financial services company is what I joined and वहाँ पे मैंने practically जो मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हुना वही सारा काम किया है जी हाँ cost management accounting and financial management so I was a senior analyst in J.P.Morgan so मैंने as a financial analyst join किया था फिर एक साल बाद मेरा promotion हुआ I was promoted to senior financial analyst and then I was in their asset management and financial due diligence team and that is where मैंने यह subjects choose किये costing and FM तो जो आप लोग को बढ़ाने वाला हुना वो मैं practically कर चुका हूँ ठीक है तो जो financial analysis FM में बढ़ाँगा या costing में आप लोग को जो मैं cost accounting management accounting marginal costing और यह सब चीज़े कर रहा हूँगा ना यह सारी चीज़े मैंने practically की है being a chartered accountant and यह exposure बहुत कम लोगों को मिलता है मैं आपको बता रहा हूँ yes you know majority of public audit में जाता है stat audit internal audit या फिर tax में जाता है direct tax हो गया GST हो गया I was the privileged one के मैंने in different fields में काम किया और वो different fields में काम करके आज thankfully वही चीज़े पढ़ाने का मौका मिल रहा है so you are studying from somebody who has actually seen that world and मैं जब आपको वो connect करूँगा ना वो दुनिया से मजा आ जाएगा ठीक है बाकी bookish knowledge तो देखो सब होता ही है देते ही है but जब मैं आपको connect करूँगा कि practically कैसे एक-एक market function करता है you know that's where you will realize the whole how the whole game changes तो इसे आपको पढ़ने में भी मजा आएगा अगर पढ़ाई को as a burden लेके अपन लोग ने पढ़ाना then in that case it will become a big problem but यही अगर मैं आपको practical चीजों के साथ connect करता रहूँगा practical examples के साथ connect करता रहूँगा by god मजा आ जाएगा आपको लगया कि yes यार यह तो और पढ़ना है मुझे और यह आपको realize हो जाएगा within one to two lectures that how I am going to connect you to the whole world ध्यान से सुनना to the whole world when I am teaching you this subject ठीक है so खाली bookish knowledge नहीं आपको एक सच्चा chartered accountant बना के छोड़ूँगा मैं by the time you clear your inter midget and I am sure inter के बाद final में भी आप अपन दोनों का साथ रहने ही वाल है so जब तक आप chartered accountant बनेंगे I promise you to convert your personality into a different ball game altogether मतला बाहर निकलोगे तो लोग बोलने चाहिए अरे भाई संकल सर से पढ़ा है क्या so that's how the efforts that we are going to make ठीक है so JP Morgan मैंने जॉइन किया after becoming a chartered accountant वहाँ पे as I told you asset management team में था into financial analysis into research and all of due diligence thing तो वो चीजे मैंने कि क्या होता है उस चीज में वो दिरे दिरे जैसे से sessions होते जाएंगे मैं आपको बताते जाओंगा उधर मैंने approximately four years काम किया and then finally जब मुझे लगा कि yes वो personality develop हो चुका है वो knowledge आ चुका है तब मैंने अपने परो को और बड़ा किया और मैंने बुला कि चलो let's start my own coaching classes and then Bombay में एक छोटी सी जगा लेके मैंने खुद की coaching classes start की वहाँ पे तब face to face के lectures होते थे तब तो यह online और यह सब सुना भी नहीं था तो face to face lectures start के मैंने around two to three students थे first batch में and then फिर बाद में वो एक हावत है न हम तो चले थे कारवा बनता गया तो बस ऐसा ही कुछ scenario was with me as well फिर बाद में मैंने online YouTube पे कुछ मेरे lectures डाले which CA final के lectures थे वो which was liked by students all over India उस दिन realize हो गया के बस online coaching is going to be the next big thing in the education market and COVID के just पहले COVID के ही पहले in fact मैंने already online coaching start कर दी थी that time I was more into CA final then फिर CA inter का batch लिया and now there's no looking back तो आज की तारीक में मैं CA intermediate में paper number 4 which is cost and management accounting and paper number 6a which is financial management ये दोनों आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ and in दोनों subject में your expectation of marks should be guess करो कितना marks लाकर दिखाओगे मुझे या चलो guess करो मेरे एक student को कितना highest marks आया है चलो आप बताओ costing का चलो पहले बताओ फिलाल अपना costing का बैच चलो है let's discuss about costing any guesses how much is the marks that my student in CA intermediate cost and management accounting has scored शौनक केडिया बोल रहा है 85 गॉरभ बोल रहा है 90 प्राची बोल रहे है 99 एक मां क्यों चुड़ आ रही है बाकी लोग कुछ अपना लगते है homework करके आया है and yes नकुम बोल रहा है 90 अप आशु बोल रहे है 90 and बाकी काफी सारी लोगोंने 100 भी बोला है जिन्नोंने 100 बोला है yes शायद वो अपना homework करके आया है and yes it was I think May 22 attempt Mr. Arin Raag का he scored 100 out of 100 in this subject cost and management accounting जी हाँ और अगर वो कर सकता है then definitely आप भी कर सकते हो तो वो भी आप ही के जैसे मेरा live plus google drive का student था he cleared the examination in first attempt with golden marks and created history by scoring 100 out of 100 तो अब आप लोगों के लिए एक benchmark बन गया है boss मुझे पता नहीं है कि आप बाकी subjects में कितना क्या score करने वाले हो but मेरा ये एक subject है मैं आपको बता रहो इस एक subject की वज़े से आपका मैं पूरा का पूरा CA intermediate निकलवा दूँगा ये मेरा वादा है चलो आपको मैं मेरा पूरा CA intermediate निकलवा दूँगा ये मेरा वादा है just on the basis of this one or one and a half subject costing plus मैं FM को भी गिन लेता हूं तो ये दोनों को मिला के 150 marks is and should be your focus and अगर वो focus के साथ अपन पढने वाले है then in that case there is no looking back मतलब एक word भी कहीं पे भी अपने को miss out नहीं करना है that's the intensity that I want from each one of you are we all ready for it guys yes then let's do it so आज आप लोग को अपने book में लिखना है that I will score 90 plus marks and ये आपका एक manifestation होना चाहिए और ये जब आप अपना notebook open करोगे every day आपको पहले ये line दिखनी चाहिए that I am going to score 90 plus marks in costing and FM so I am going to score I am going to score 90 plus marks so 90 plus क्यों लिखवा रहे हो 100 ही लिखवा हो ना देखो इच्छा तो हो ही है but let's be realistic so 90 plus लिखते है let's be realistic ये भी आगया तो मैं बोल रहा हूँ इससे बड़ी बात अपने लिए और कुछ नहीं होगी right so this is the first thing that you are going to write नाम के उपर I am going to score 90 plus marks in my in my CA inter costing exams everyday इसको देखके motivation लेना है at the same time अपने आपको पुछ भी करना है that देखो 90 ऐसे ही नहीं आता है अपन सबको पता है CA level का exam है so all of us know the intensity level institute का हाई रहता SSR papers में लोगों का इतने marks का frankly speaking attempt भी नहीं होता है वो attempt में ना मैंने कुछ interviews लिये थे exam के बाद YouTube पे मैंने मेरा review दिया था paper का that अगर आपका इस paper में 85 to 90 के बीच में attempt हुआ है then it's a good thing that you have done little did I know के कुछ महीनों बाद दो महीनों बाद मुझे ही मेरा student आके एक result देगा that sir अप 85 to 90 attempt करने की बाद कर रहे हो मैं 100 marks लेकर आया हूँ so this is what is going to be our goal ठीक है आपका और मेरा ताली दोनों हाँ से बचती है मुझे भी उतने ही efforts डालने है to ensure that आपके concepts clear हो so that we can reach to this milestone at the same time आप से भी मैं इतनी ही महनत करवाऊंगा so that we reach to this milestone तो अगर यहाँ पे reach करना है तो करना इससे बहुत सारे writing practice की जरुवत पड़ेगी और उसके लिए मैं आप लोगों को पहले class में करवाऊंगा फिर थोड़ा थोड़ा रोज homework भी दूँगा तो promise number two क्या आप लोग regularly homework करके आओगे मेरे lectures में ठीक है because तो ही आपको समझ में आएगा न practice करोगे तो ही समझ में आएगा कि हाँ वह class में सर ने जो पड़ा है वो हम भी खुद से कर पा रहे है या नहीं because this subject is all about practice ठीक है so homework भी अपने को अच्छी तरह से करना है and this is going to be your motivation from now on all right guys चालो सार बहुत बढ़िया we are now super excited to start done promise मिल गया है मुझे सब की तरफ से and that's what I want चालो great अब let me tell you one thing ये एक नया subject है जो आप लोग पड़ रहे हो ठीक है I am assuming के आप लोग सब लोग majorly at least more than 80% of the crowd has cleared CA foundation and आप तुम लोग inter में first time आयो ठीक है so intermediate का मैं पहले आप लोग के साथ syllabus discuss करता हूं and then फिर मैं आपको बताता हूं के इसमें अपने subjects का क्या role रहेगा so CA intermediate आज की तारिक में इस CA intermediate को CA institute ने दो group में divide किया है group one and group two group one में उन्हाने तीन subjects रखे हैं पहला subject है advance accounts दूसरा subject है law corporate and other loss and तीसरा subject है taxation इस taxation में DT IDT दोनों आ गया and फिर आता है अपना group two group two में तीन subjects है पहला subject है cost and management accounting जिसको मैं प्यार से costing ही बोलूंगा दूसरा subject है auditing ठीक है and third subject है आप लोगों का FM and SM right so इस में से जो subjects मेरे हाथ में हैं जो मैं आप लोगों कवर करवा के full out of full आने वाला हूँ are going to be costing and FM ठीक है okay अब इस में आप लोग क्या क्या पढ़ चुके हूँ सो कहना इससे बही चलो अपने लोग advance accounts अपने लोग advance accounts बेसिकली पढ़ चुके है थोड़ा बहुत idea है law अपने लोग पढ़ चुके है this is a totally new subject for you taxation right costing is totally new subject for you auditing is a totally new subject for you FM financial management is a totally new subject for you and strategic management is also totally new subject for you all together कितने नए subject आप पढ़ने वाले हो intermediate में well it is going to be 4 and इसलिए कहते है कि intermediate is the most crucial stage of your CA journey ठीक है तो क्या CA ने पता है अब यही जब आप final में जाओगे न तो final में group 1 में FR which is accounts group 1 में audit group 1 में SFM कैना इसे यह तीनों के तीनों subject आपके जो inter में वही final में group 2 में DT IDT कैना इसे यह DT IDT अप लोग inter में भी पढ़ चुके है CA final में कोई नया subject नहीं आएगा CA final में वही सब होगा उसका advanced level होगा जो आप intermediate में पढ़ चुके हो already getting me so that is where intermediate becomes the most important and crucial level because अगर इसको कर डाला तो life समझ लो जिंगा लाला all right चालो so Gaurav का question है sir book कितनी page की बना है सब बताऊंगा तीरे दीरे एक एक चीज आप लोग को मैं everything I will be telling y'all but just telling y'all that 4 नहीं subject है ठीक है so that is where our focus should specifically increase in these 4 subjects law में obviously एक advanced level पढ़ोगे आप accounts में एक advanced level पढ़ोगे but at least एक idea है अपनको इन दोनों subject का तो आप ये चार subject को आप अपन कैसे manage करने वाले हैं उनको समझने की कोशिश करते तो पहले आपको एक बात बताओ मैंने जब CA का exam दिया था चलो आप लोग मुझे आताओ ये जो CA intermediate अभी आया है ये new syllabus का है इसके पहले जो intermediate था उसमें कितने subjects थे total मिला के group 1, group 2 मिला के कितने subjects थे चलो let me see आप लोग क्या जवाब देते हो come on बोलो correct तो आप लोग सब लोग को पता है सर पहले तो है ना 8 subjects हुआ करते थे absolutely correct तो पहले तो there used to be 8 subjects उसको अब institute ने 6 कर दिया है now let me tell you कैसे ये transition हो रहा है मैंने जब अपना CA inter का exam दिया था हमारे time पे होता था PE2 professional education 2 so PE2 में हमारे time पे there used to be 6 subjects yes you heard that right there used to be 6 subjects उसके बाद में उन्होंने लाया IPCC IPCC में there used to be 7 subjects फिर उन्होंने लाया intermediate intermediate में there used to be 8 subjects फिर अब उन्होंने लाया CA intermediate new course इस CA intermediate new course में वो वापस से उस level पे आ गए है जो level पे मैंने CA का exam दिया था as a PE2 student and which is yes six subjects again तो एक आवद ना history repeats itself this is what has happened here so अब वापस से उन्होंने छे subject introduce कर दिये तो हमारे time पे भी है accounts law tax costing audit and FM SM के जगे पे there used to be a subject IT information technology but वो अब उन्होंने remove करके FM SM डाल दिया है और costing और FM जब मैंने exam दिया था it used to be of 100 marks together जी हां तो costing के 15 chapter प्लस FM के 9 chapter सब मिला के खाली 100 marks का था तो institute को किसी ने suggestion दिया कि भाई इतने सारे chapters एक subject में 100 marks के लिए कैसे रख रहे हो आप then उन्होंने costing को separate किया and costing को full 100 marks का किया and FM को separate करके 50 marks के लिए यहां पे paper 6A में उन्होंने डाल दिया just giving you an idea of how transitions happen in a course like chartered accountancy तो पहले 8 courses थे 8 chapters एक subjects थे फिर 7 पहले 6 थे फिर 7 हुए फिर 8 हुए फिर वापस थे अब 6 chapters हो गए six subjects हो गए अच्छा मुझे बताओ passing आप लोगो पता है कैसे पास होता है आदमी ठीक है I'm sure आप लोगको rank लाना I'm sure आप लोगको उससे भी अच्छा score करना है बट अगर just if I have to ask you कि अगर आपको exams pass करना है then in that case कितना marks score करना पड़ेगा can anybody tell me guys can anybody tell me so okay so can I say group one and group two yes 40 in each subject अभी तो एक series आई है half सी है उसमें भी उसने ये चीज एक्स्प्लें किये तो I'm sure आप लोगको ये पता ही होगा आप तक that 40 in each subject and 50 in aggregate तो sir कैसे होता है ये एक बार बता दो आपको चला मैं assume कर रहा हूं कि ये मेरा ही subject आप first पढ़ रहे हो and therefore मैं उस हिसाब से एक एक चीज आपको बताने वाला हूं 40 in each subject and 50 in aggregate दूसरा चीज एक important aspect जो उन्होंने change किया is that पहले आप intermediate का कोई भी group pass करते थे या rather group one ही specifically pass करते थे तब भी आपको articleship का training के लिए start करने को allow करती थी institute अब institute ने वो rules change कर दिया है and बोला है कि boss जब तक दोनों group clear नहीं होता है तब तक आप आपका articleship start नहीं कर सकते so that where my easy suggestion to you is give both the groups for sure and I'm sure आप लोग सब लोग costing का batch attend कर रहे हो lecture अभी attend कर रहे हो तो I'm assuming कि सीदी सी बात है आप सब दोनों ही group देने वाले होगे एक rank का chance है दूसरा set off का भी chance है तीसरा जब तक दोनों group नहीं होता articleship start नहीं होगी तब तक आपका final का attempt नहीं आएगा तो it is obvious कि end of the day तो मुझे CA final में जल से जल पहुचना है तो क्यों ना दोनों group do and definitely achievable है with proper guidance और उसके लिए तो हम यहाँ पे बैटे ही हैं तो sir कैसे हम लोग यह exam को pass करेंगे आप ज़र बताओ तो now you have to answer me ठीक है आप लोग ने यह तो बोल दिया 14 need subject 15 aggregate दो मिनिट लेके अब मैं आप लोग को बोलता हूँ कि भाई देखो अगर ऐसा scenario है अगर ऐसा scenario है तो आप मुझे बताओ कि क्या यह बंदा से mister आप लोग में से किसी का नाम लेता हूँ तो accounts में law में और tax में इसका marks देखना भाई इसका marks है 45 75 35 45 55 35 क्या यह स्टूडेंट group 1 में clear है क्या और से उसका group 2 का marks भी मैं आपको बताता हूँ से costing में उसको आया है 58 audit में उसको आया है 57 FMSM में उसको आया है 38 बोलो टोटल बोलो क्या यह बंदा एक भी group में पास है क्या well unfortunately he is not clear in either of the groups अगर मैं इसका total करता हूँ 90 and 100 135 हो रहा है बरावर है यहाँ पे total करता हूँ तो इसका total हो रहा है 153 even though यहाँ पे इसका 50 into 3 50 का आपको aggregate चाहिए 150 का aggregate होता है यह होते वे भी यह बंदा है fail just because he has not scored 38 in each subject and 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 यहाँ पे 135 आया इसको बड़ा बरे so ideally 135 तो 150 का भी total नहीं है and यहाँ पे उसको एक subject में कम भी है यहाँ पे also we will say he is fail so that tells us that कोई भी subject को lightly नहीं लिया जा सकता है because every subject we have to score the golden marks and that is 40 तो चलो भई यह वाला first student तो अपना clear नहीं हो पाया कोई बात नहीं अब आपको बताना है क्या यह second student clear हो पाया क्या इस second student का mark sheet कुछ ऐसा है इस second student का mark sheet कुछ ऐसा है advance accounts law taxation ठीक है एं दूसरा group 2 में cost audit and say FMSM ठीक है इसका मैं marks बता रहा हूं आप लोगों को आपको बताना है whether he is clear or not say 55 55 and 50 and यहां पे मैं लिखता हूं से 48 48 32 and 56 अब आप बताओ क्या यह clear है या नहीं सबसे पहले total करो total कितना आ रहा है यहां पे इसका minimum grand total 150 तो चाहिए क्योंकि अग्रिगेट अग्रिगेट तीनों का मिला के 50 हो नहीं चाहिए तो 50 इंटू 3 150 तो क्या 150 हो रहा है क्या the answer is sir 160 हो रहा है यहां पे चलो बोलो चल चल 48 प्लस 32 प्लस 56 और यहां पे इस 136 तो can I say this is where he is fail but at least यह बंदा group 1 में pass हो चुका है तो अब समझ में आ रहा है कैसे pass होते हो आप कैसे pass होते हो आप समझ में आ रहा है अब मैं आप लोग को बताने वाला हूँ जो थर्ड चीज मैं उसके बारे मैं बोलूँगा नहीं कुछ थर्ड चीज खाली मैं डारेक्ले एक एक्जाम्पल को जब ध्यान से देखना मेरे एक्जाम्पल को आप लोग को बताना है पास या फेल एक मिनिट आप लोग को बताना है पास या फेल एक मिनिट आप लोग को बताना है क्या सी नहीं इसका ग्रूप बन पास ग्रूप टू पास बोद ग्रूप पास वाट इस वाट इस इट बोलो खाली पास मत लिगो पूरा बताओ ओ ओनली ग्रूप बन पास ओनली ग्रूप टू पास बोद ग्रूप पास और वाट इट इस सोच समझके करेक्ट, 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 सर यह तो बगवान का अदमी है लगता है 165 and इधर का total 144 अब aggregate 150 है so aggregate के हिसाब से अगर मैं देखू तो 165 है इसको भाई साब को इसमें तो group 1 तो clear है वो one side 150 के उपर भी है 40 के उपर भी है group 2 में individually 40 है but aggregate 150 नहीं है but because बंदे ने दोनों group साथ में दिया है तो इसका grand total हो रहा है 309 marks ठीक है 309 marks and अगर इसको यह 309 marks आया है aggregate 6 का 6 into 50 300 so 6 into 50 300 तो क्या यह 300 से जादा है yes and दूसरा क्या 40 marks minimum सब में मिला है yes and since दोनों condition satisfied है he will be declared pass in both the groups जी हां इसी को कहते है set of benefit तो यह जो भी student है yes set of से pass हुआ है कैसे set of भई 144 है उसमें 40-40 तीनों में है but aggregate में अटक रहा है this can borrow few marks from group 1 such that उसका भी 150 हो जाए और वो clear हो जाए क्या आप लोग को समझ में आ गया everybody guys ठीक है यह सब छोटी छोटी चीज़े है हो सकते है आपको पता हो हो सकते है नहीं पता हो but अगर नहीं पता है पता होनी चाहिए that's the reason I'm telling you each and everything at the beginning itself ठीक है चौट डन अब एक और छोटा सा last example लेता हूँ इसके तुरू भी एक और नया concept बता दूँगा जो शायद आप लोग ने ना सुना हो सुना हो तो अच्छी बात है यह है ग्रूप वन यह है ग्रूप टू ग्रूप वन का इसका टोटल है say advance accounts 55 लॉँ फिफिफिफाइ टैक्स 55 165 आप लोग का ग्रूप वन का अंसर मेरे पास आ चुका है बट अभी देखना cost 65 audit 35 and FMSM 45 अब आप मेरे को बताओ इसका टोटल देख लेता है कितना है इसका टोटल है 145 तो अगर मैं 145 प्लस 165 करता हूं तो 310 है तो aggregate तो हो रहा है वर्ट क्या होगा इस student का क्या होगा आप लोग बताओ चलो इस बंदे का क्या होगा तुम लोग तोड़ा सोच समझ के बताना टोटल इसका 310 हो रहा है ध्यान रखना हा तोटल 310 हो रहा है अब क्या होगा इसका tell me what will be the result given by ICI, ICI Institute to this student very nice, very nice शौनक very nice, तो चलो yes, so ये situation में ये जो student है वो बुलेगा मेरा group 1 pass है सार मेरा group 1 pass है and group 2 के costing में इसको आया है exemption but बाकी दोनों reappear करना पड़ेगा remaining to reappear remaining to reappear are we understanding? तो इसको क्या बोलते है? exemption इसको क्या बोलते है? exemption so अगर आपको 60 से जादा कोई भी subject में आता है आपको वो subject वापस देनी की जरूरत नहीं है आपको वो subject वापस देनी की जरूरत नहीं है एए समझे गड़ूर? गाइज गाइज? अचन क्या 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 पढ़ने वाले हैं? आपको एक बार आइडिया दे देता हूं तो अपर ने enroll किया है paper for cost and management accounting 100 marks के लिए ठीक है आपको यहाँ पर क्या क्या content हमारी तरफ से मिलने वाला है तो से आपको से आपको हमारी तरफ से सर कुछ 65 वाला आया है क्या मतलब नकुम तेरा question नहीं समझा उसको 65 को उसको exemption उसको वापस सही देने की जरूत नहीं है बच्चे दो में उसको 150-65 remaining mark score करना है वैसा अब आते आपर लोग paper 4 के उपर paper 4 CMA cost and management accounting 100 marks is what we are going to start with इस subject में ICAI के लिए मैं भी जो भी चीज़े discuss कर रहा हूं ICAI के नजर से तो देखो from the angle of ICAI क्या हो रहा है यह देखना एक आपको पढ़ना पढ़ता है institute का module कहां से मिलता है यह institute का module I-C-A-I-Dot-O-R-G के BUS knowledge portal पे खाली यह पढ़के module पढ़के हो जाएगा क्या? इसके बाद आपको पढ़ना पढ़ता है something called as RTP RTP का मतलब सुना है तुम लोग ने? guys anybody of you please write down let me know क्या होता है RTP? RTP का मतलब होता है revision test paper जो हर attempt के पहले हर subject के लिए c institute निकालता है so वो हो गया RTP अच्छा इसके अलावा institute का और एक material होता है जिसका नाम है MTP MTP का मतलब क्या होता है पिटा? इसको बोलते है mock test paper इसको बोलते है mock test paper उसके बाद में और कुछ पढ़ना पढ़ेगा क्या सर? हाँ past papers भई ICI के past papers भी तो देखने पढ़ेंगे अपने को के how is it going? right so past papers भी पढ़ना पढ़ेगा and last में जो अपने को एक चीज पढ़नी है वो है old practice manual something called as old practice manual जब ये पाचों चीजे पढ़ोगे ना तब जाके आपका ये paper इतनी अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा कि आपको मिल जाए 100 out of 100 बट ये सब पाच चीज अलग अलग अरने जाओगे तो इतना टाइम तो आपके पास है नहीं एक जगा जब जमा हो पाचों module RTP MTP past paper old practice manual जी हाँ इस इस गों तो बी दपार्ट आप अर कंटेंट जिसको अपन बोलेंगे optimized book बिच इस अ ऑथर्ड बुक जो आपके घर पे आने वाली है आपके पास हो सकते हैं आपके पास आप ही चुकी हो पाच अलग-अलग चीजे पढ़ू क्यों ना उससे जगे अच्छा ये पाचों को एक ही में समेटके optimized पढ़ा जाए क्या मलता है public सही है और exam time पे इन सब को revise करना next to impossible हो जाता है तो इसके लिए optimized है आपकी detailed book इसके साथ मैं आपको दूँगा exam के लिए आपके दिमाग में magic हो जाए तो वो हो जाएगी magic book which will be a summary version of your optimized so जैसे optimized detailed book जिसमें module, RTP, MTP past paper, old practice manual सब कुछ covered है वैसे ही उसी का एक short form या summary version जिसको अपन बोलते है that basically is your magic book तो ये दो बुक से अपन लोग majorly पढ़ने वाले है are you already and excited मैं आपको बताओ institute institute जब करता है तो institute का देखो अभी मैं आप लोग को जहां पर लेके जा रहा हूं जिन्दगी में जब तक आप CA बनोगे तब तक कम से गम कम से गम 500 बार जाओ गया and that is icai.org इसमें student section पे collect करना है और BOS knowledge portal पे click करना है BOS knowledge portal पे जैसे ही click करोगे इदार आएगा click here to visit BOS knowledge portal immediately आप उस पे click करोगे जैसे उस पे आप click करोगे you will get all the information here इसमे इसमे से आप तो अब जैसे देखोगे CA study material new scheme click on this CA material new scheme foundation intermediate final यहाँ पे आपको click करना intermediate पे जैसे आप यहाँ पे intermediate पे click करोगे आपको दिख जाएगा group 2 paper 4 CMA cost and management accounting and जैसे आप यहाँ पे click करोगे you will get the link for all the topics but क्या अब आपको यह open करने की ज़रूद पड़ेगी क्या well the answer is no क्योंकि आपके पास है optimized क्या इसका एक एक some optimized में solved है the answer is yes everything that is given here भले ही वो theory हो भले ही वो practical question हो हर एक चीज मैं आप लोग के साथ भले ही वो कोई भी concept हो वो सब चीज आपके optimized में आपको मिलेगी और खाली यही नहीं यह तो खाली module हुआ इसके साथ RTP MTP task papers सब चीज old practice manual के questions everything is covered in the book that you have तो exam time पे आपको पता है कि आपको यह पाच चीज अलग से करने की ज़रत नहीं है एक clarity of thought होना चाहिए and वो clarity of thought अपने को आ जाएगा अपने optimize से और मैंने chapters का numbering भी कुछ इसी साब सही किया है so मेरे optimize में भी chapter number six cost sheet ही है institute ने भी cost sheet ही लिया है institute को देखके मैंने अपना book बनाया है ताकि मेरे से कोई भी चीज मिसना हो जाए and एक-एक flow अपना यही इस पे बना रहे because as a student आपको चाहिए आप institute का exam दे रहे हो तो सब institute के हिसाब से ही करवाना sir तो institute के हिसाब से ही कर रहा है आपके book में जो मैंने some solve कर रहा है वो भी मैंने institute के हिसाब से ही solve किया है so that आपको एक confidence रहे that yes sir as per ICAI ही जा रहे हाँ जब मैं उसको आपको समझाते वक solve करूँगा तो उसको simplify way में करूँगा but institute का book अब आपको refer करना नहीं है optimized will include everything समझ में आया everybody is clear तो यह say for example initial pages यहां पर यह initial pages यहां पर institute ने पूरा अपना portion दिया है वो सब मैं भी आपको go through करवाँगा तो टीक है done guys so I hope समझ में आ गया होगा कि अब करना यह सब है और यह मैं आपको बता रहा हूं paper 1 2 3 5 सब में आपको यह पांचों चीज करके ही जाना है if you want to score good marks हाँ guys मतलब rank के अगर अपने को aim करना है then यह सारी चीजे अपन करके जाएंगे तो ही अपने को first attempt या rank hustle हो पाएगा and I am sure आप जो भी class कर रहे है जहां से भी कर रहे है यह सारी चीजे आपको वहाँ से मिल जाए at least costing and FM के लिए मैं आपको अश्वरिटी देता हूँ that only do my book nothing else 100 out of 100 अर इन रांका का मैंने एक interview लिया था you can listen in that even he did only these two things okay guys तो अब वो भी एक tension गया otherwise वो भी एक tension रहता है और यह भी पढ़ना पड़ेगा वो भी इधर से भी पढ़ना है उधर से भी पढ़ना है उससे अच्छा एक जगह पे सब चीज आ गया so एक आधर एक कहावत है do बोलते है ना take multiple books and study them once or take one book and study it multiple times क्या करना चाहो गया one book multiple times या multiple book one time बोलो जवाब जवाब चीए मुझे जवाब चीए मुझे one book multiple confused कर दिया अरे एक ही book को multiple time पढ़ू या multiple book में एक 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 बार करू और confused रहू hmm जब बात so one book multiple times is going to be our mantra is going to be our mantra सर सपोज इंस्टिटूट ने कुछ आपने बुक अभी प्रेजेंट कर दिया हमारे पास बुक आ गई सपोज इंस्टिटूट ने अगर कुछ नया इंट्रिडूज किया तो कोई नया सम लेकर आ गई कोई नया क्वेशन आ टीपी में आ गया last moment पे या कुछ तो किसका है ये तुमको इंतजार मैं हूना तो भाई अपन है आप के साथ जब तक आप chartered accountant नहीं बन जाते न तुमारा भाई तुमारे साथ रहेगा तो आपको उस चीज़ की टेंशन लेने की जरुवरती नहीं है कोई भी अपडेट आने दो कोई भी कोई मुश्किल कोई परेशानी आए तुमें लगे कुछ ठीक नहीं हाला मुझ से कहो चलो तो येस I'll be there for you I'll be there for you सर मुझी क्लास ले रहो जाएगा ठीक है गाइस डन बस एक ही चीज़ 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 आपकी तरफ से discipline consistency ओक चलो So that's how the system works तो सर एक बार ऑप्तिमाइस बुक आप बता दो क्या है और कैसे इसमें पूरा का पूरा system है तो चलो आओ लेट मी take you through the whole अप्तिमाइस बुक और कैसे मैंने इस इस बुक को बनाया so that it can be very useful to you तो क्या-क्या चीज़े मैंने इसमें include की है आप लोगों को ये बताना मेरे लिए बहुत जादा सुरूरी है so that आप लोग भी उसी pattern को follow करो तो चलो आप कोई भी एक chapter मैं pick up करता हूं मेरी optimize में से say for example cost sheet चलो cost sheet को अगर आप लोग pick up करता हूं तो सबसे पहले अगर आप लोग note करोगे तो there will be a motivational quote boss motivation तो life में सबको जरूरत पढ़ती है क्या आप क्या मैं सबको जरूरत पढ़ती है पहले it starts with a motivation quote and उसके नीचे आप लोग देखोगे there is a analysis of marks के भई कौन से attempt में कितने marks के लिए आया है so that आपको एक trend पता रहे उस basically chapter का तो यहाँ पे trend पता चल रहे है 10 marks के लिए यह regular basis पे आता है chapter कौन सा cost sheet तो सबसे पहले यहाँ पे अपन लोग ने क्या-क्या देखा optimized book में क्या-क्या included है सबसे पहले motivation quote motivation quote के नीचे आपको क्या देखा there is something called as a trend analysis यह trend analysis से आपको पता चल जाएगा कि कौन से chapter में से कितने marks का regular basis पे आ रहा है third उसके बाद जब आप page को पल्टोगे then in that case आपको मिलेगा आपका study mentor, your friend, your philosopher and guide अब ध्यान से देखना यहाँ पे देखो read, understand, revise, strengthen expertise अगर आपको rank में जाना है say rank 11 to 50 या rank 1 to 10 single digit rank then in that case आपको यह book को at least 5 बार पढ़ना है 1, 2, 3, 4, 5 तो sir क्या ही है study mentor मैं आपको अधा देखो जब आपको इचैप्टर करोगे तो उस चैप्टर में कैनाई से बतेरे concepts होंगे बतेरे as in बहुत सारे right so जो इतने सारे मेरे पास concepts available है वो मैं जब रोज अलग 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 नहीं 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 concepts करते जाऊंगा तो there are chances के मैं पूराने वाले concepts को भूल जाऊं अरे याद नहीं अब कुछ भूल गए सब कुछ ऐसा कुछ अगर आपकी साथ हो जाए तो यह एक आपके पास ready reckoner है जहाँ पर जितने भी concepts है जितने भी questions है सब एक line में आपके पास available है ठीक है तो this will help you recap everything दूसरा अब say for example मैंने आप लोग को करवा दिया question number say मैंने एक lecture में आपको करवाया question number 2, 3 or 4 just take an example 2, 3 or 4 मैंने करवाया अब जैसे मैं यह 3 question करवा दूँगा पहली बार अपना हो गया तो आप लोग इसको tick mark कर दोगे मेरे बोले बिना आपका यहाँ पे tick mark आ जाना चाहिए अब क्या एक बार manage ओ करवाया उससे काम हो जाएगा क्या the answer is no तो आपको फिर जब आप खुद का revision करोगे तम जो आपने 2, 3, 4 किया तो आप वहाँ पे second time tick mark करोगे फिर जब आपको याद आएगा रहे वापस से चलो cost sheet revise करना है तो जैसे आप यह book open करोगे आपको याद आएगा रहे मेरा यह दो ही बार revise हुआ है चलो मेरे को और उसको revise करना है हो सकता है इसमें से कुछ आपको लगे important है उसको important mark कर दिया तो exam के time पे सीधा आप आओगे अपना paper देखे tax का और open के आपने यह question open के आपने यह question and you'll be able to answer it no tension whatsoever so revision के लिए भी exam time पे काम आजाएगा आपको आपने particular chapter particular chapter के questions कितनी बार किये से for example हो सकते है यह मेरा एके करके tick हो बट यहाँ पे मेरा यह मेरा except tick हो गया है बट यह मेरा खली दो ही बार हुआ है तो आपको ध्यान आएगा next time जब रिवाइस कर रहे हो कि पहले यह तीन को निप्टा दो क्योंकि यह आपका second revision भी बाकी है फिर आपको आपके पास खुद का target रहेगा नहीं यार मुझे यह चार बार करना है मुझे यह पाँच बार करना है जब तक पाँच बार नहीं होगा मिरको expertise नहीं आएगा मिरको rank 1 to 50 नहीं आएगा तो this is like your study mentor your friend your philosopher and guide जो आपको बताते रहेगा that how things are working how things are working आपका lectures में sir के साथ कितना हो गया है उसका आप टिक कर दोगे homework दिया तो homework हो गया टिक कर दोगे आपको particular some difficult लगा जो आपको important लगता है उसको आप ऐसे highlight कर सकते हो तो आपको लग रहा है कि भाई सब 5 बार नहीं हो पाएगा but at least जो मैंने highlight किया है उसको तो मैं कम से कम 5 बार कर लू तो ये आपको एक indicator है जिससे आपको पता चलते रहेगा आपका particular performance इसके लिए मैंने बुला ये है आपका study mentor your friend जो आपको बताएगा आपका कितनी बार क्या-क्या पढ़के हो चुका है your philosopher जो आपको बोलेगा वही कितनी बार और पढ़ना है your guide कहां पर कोई चीज आप से छूड़ गई है got it guys चलो इस हिसाब से प्रत्यांशी उसके आगे का मैं आपको बता दूँगा you don't have to worry at all तो this is how the system works this is how the system works study mentor आपको समझ में आ गया क्या करने वाले आपका आपको बताएगा वो your performance analysis study mentor is like your performance analysis study mentor your performance analysis done guys उसके बाद उसके बाद next क्या है यह हो गया फिर मैंने एक chapter का preview दे दिया ताकि आपको बता रहे बहिए चल यह एक preview है जब भी आप revise करने बैठो आपके पास एक preview ready होना चाहिए फिर बाद में आता है आपका yes introduction so basically मैं concepts करवा रहा हूँ concepts है concept के बाद उसका एक पूरा formula है यह देखो यह formula इधर मेरे पास लिखवा दिया है मैंने concept है formula है diagram है जहां पर भी जरुवत हो बोलते हैं कहावत है कि जो देखते हो वो जिन्दगी बार याद रहता है एगे नहीं movies दो तीम एक बार भी कोई movie देखी उसका scene याद रहता है यहां पर क्यों भूल जाते हो तो pictorally picture देखते है ना तब आपको सब चीज़े याद आती है content है फिर उसका जो format है theory है हर एक चीज मैंने याँ पर cover किया है you don't have to do anything else whatsoever ठीक है फिर बाद में question and answer start होते है और मैंने solution भी दे दिया ताकि कभी आपका कोई lecture miss हो जाए तो आपके notes incomplete नहीं रहने चाहिए otherwise इदर उदर दर बतर भटकते रहोगे notes के लिए so obviously that should never happen caught it guys समझ में alright confidence alright that yes यार इसको सच्ची में कर डाला तो life जिंगा लाला yes सच्ची में है के नहीं done फिर बाद में ये हो जाएगा आपका तो उसके बाद जितने भी दुनिया भर के practical questions है वो मैंने सारे ले लिये उसके बाद जो theory है वो भी मैं करवा दूँगा और end में मैंने द summary कर लिया यह इसका स्टेटमेंट कर लिया तो यादे सब ताजा हो जाएंगी तो प्रिव्यू के बाद आते हैं अपन लोग content में content में आता है मेरा theory concepts उसके बाद आता है मेरा formulas या जिसको अपन बोलते हैं format तो formula format और हर एक चीज जहां पर भी मुझे लगता है pictorial है मैंने वहां पर pictorial दिया है तो formula format आ गया और उसके बाद practical question and answers practical question and answers and अब आप लोग को एक अलग से book मिलेगी for my mcqs multiple choice questions for the first time introduced by ICAI in this subject जी हां first time ये mcqs भी अपन लोग करने वाल है और इसके लिए मैंने अलग से एक book ही बना दिया ठीक है so separately multiple choice question का एक book मिलेगा आपको जिसमें सारे chapters के multiple choice questions होंगे वो भी class में ही आपके साथ discuss किया जाएगा येस मदाने वाल है न वस पिलकुल और फिर बाद में end में आता है आपका summary of every chapter चलो guys आभी clear तो mcqs जिया mcqs भी class में ही हो जाएगा शंबिल ठीक है डान गाइस तो ये सारी चीज़े आप लोग optimize में करने वाले हो डन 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 और इस इस practical question and answer में मैं आपको बता दू guys इस practical question and answer में इस summary of every इस इस theory में formula में आपका module बसता है आपका ऱ्टीप बसता है आपका MTP बसता है आपका past paper बसता है ठीक है टन गाइस टन डन डन तन अब मेरा अप्तिमाइस विच इस मैं डीटेल्ड बुक वो भी कवर हो गया है एंड फिर अपन लोग करेंगे रिविजन लेक्चर्स रिविजन सेशन्स अप अल चैप्टर्स मेरे अल्रेडी यूट्यूब पे है और भी मैं आप लोग को जरूर करवाऊंगा येस येस प्रत्याणशी डन ये है आपकी समरी बुक जिसमें एक्जाम के लिए लास्ट डेडी रिविजन आताएगा ये समरी बुक से मैं रिविजन यूट्यूब वीडियो बनाऊंगा अब यह देखो यह अप्टिमाइस बुक हो गया अप्टिमाइस के बाद मैजिक बुक आएगा मैजिक बुक मैजिक बुक मैं आपको बता दू मैजिक बुक इस समरी वर्जन ऑफ अप्टिमाइस बुक एंड समराइस बर्शन ऑफ अप्टिमाइस बुक एंड मैं आपको एक बात क्लियरली बोल दू that yes इस magic book के revision lectures आएंगे YouTube के उपर और बी आएंगे revision lectures on YouTube YouTube channel without fail अब भी काभी subscribe कर लेना अगर नहीं किया है तो काफी सारी information वहाँ पे आएगी so C.A. Sankalp Kanshtia का YouTube channel है and at the same time मेरा एक Telegram channel भी है उसका भी link आप लोग को WhatsApp कर देंगे वो भी join कर लेना वहाँ पे भी आप लोग को सारी चीज़े दे दूंगा plus मेरा personal WhatsApp number कभी क्या बोला मैंने अभी थोड़ी देर पहले कोई मुश्किल कोई परेशानी आए आपको लगे कुछ ठीक नहीं हालात मुझे से कहो तो कुछ भी इशू हो चोटा मुटा you can always reach out to me on this number अब हो सकता है मैं आपको इस number पर immediately reply ना करू क्यों सर ऐसा क्यों क्यों कि मैं इतना busy रहता हूं मेरे दिन के 6-7-7-7 गंटे के lectures होते हैं तो कई बार messages miss हो जाते हैं बट अप एक reminder भेज़ दो reminder 1 reminder 2 reminder 10 reminder 8 मैं आपको देखके remind करके reply कर दूँगा बट अगर आपको reply कर चाहिए तो आज का आज आप सब मुझे एक whatsapp करेंगे that sir I am जो भी आपका नाम है I am x y z from जो भी आपकी location है Mumbai say for example and ready to score hundred marks in cost and fm ये आप आज का आज मुझे whatsapp कर देंगे so that मेरे ध्यान में रहे that yes ये अपना ही student है और इसको future में कभी कुछ doubt आता है so I should be ready to reply okay guys done ठीक है तो ये आपको आज मेरे को whatsapp करना है ready to score कितना हान्रेड आउड आफ हान्रेड अपको अपना discussion हो चुका है जैसा मैंने बोला हर एक chapter का आपको revision lectures already है future में भी आएगा सब चीज़ आपको अविलेबर कर दी जाएगी हाथ हो हाथ हाथ अच्छा ठीक है डाउट है क्लियर है इधर तक किसी को कोई डाउट है डान है सबको समझ में आउड ये बाते ठीक है अब मैं आप लोग को बता दूं कैसे ये पूरा का पूरा subject ICAI ने divide किया है बाई ICAI का exam है तो उसी के पद चिन्हों पर अपन चलेंगे तो अपने लिए सही रहेगा है के नहीं मित्रों तो cost and management accountant को ICAI ने divide किया है दो पार्ट में पहला है module 1 और दूसरा है module 2 ऐसा मैं नहीं ICAI खुद कह रहा है ये देखो module 1 and module 2 अप मेरा optimized लेंगे तो मेरे optimized में भी मैंने इसी सबसे divide किया है क्या है ये chapters जो module 1 में है मैं खाली आपको लिखवा देता हूं introduction to cost and management accounting hardcore theory chapter hardcore theory chapter first chapter तो last में किया जाता है इतना theory दूसरा material costing क्या होने वाला एक एक चीज में वह अपन कल के लिए discussion रखते हैं आज ही सब बता दूंगा कहीं heavy ना हो जाए material costing labor costing फिर there is something called as overheads फिर fourth चीज जो आपन लोग यहां पर करने वाले हैं इसके बाद में आता है आपका activity based costing which is chapter 5 फिर आएगा cost sheet and then cost and management accounting sorry cost accounting system ठीक है तो यह आपका बनता है module 1 कितने chapters है 1 2 3 4 5 6 7 आओ यह देखो institute को इंस्टीटीट को देखो यह देखो same तरीके से डाला है यहाँ पर अगर आप अपना optimized भी को लोगे ना जब आपका module 1 को लोगे आपको यह साथ chapters ही दिखेंगे जैसा मैंने बुला था पूरा का पूरा मैं ICI के pattern को follow कर रहा हूँ ताकि आप लोग को कोई tension न रहे overheads आप सी यह वाला हाँ वह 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 वाला ओवरेट नहीं सर कुछ समझ में नहीं आ रहा है everything is going overheads वह वह वाला नहीं चला फिर वाद में आते हैं आप लोग module 2 के ओपर module 2 में आपको दिखेगा unit and batch costing रिखवा देता हूँ आप लोग को यहाँ पर वो भी इधर chapter का number भी लिख सकते है अपन 1 2 3 4 5 6 & 7 फिर आता है यहाँ पर unit and batch फिर job अब यहाँ पर old syllabus में there used to be something called as contract also अभी आपको खाली job case आप से करना है फिर है process joint product service so process costing joint and by product फिर है service costing right and then my favorite standard costing marginal costing and budgetary control और इनका chapter number 8 9 10 11 12 13 14 and total 15 chapters जो अपने को पढ़ने है for our syllabus टिक है समझ में आ रही है बाते done done guys done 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 अच्छा अच्छा अओके अभी कुछ लिखो मत डोंट वरी अच्छा अभी मैं आपको और एक चीज बता दू कि होने वाला है system अपना system कैसे होगा तो से आप लोग अगर live में हो then in that case क्या होगा एक तो मेरा live lecture होगा इस live lecture का backup डाल दिया जाएगा Google Drive के ओपर इसका backup डाल दिया जाएगा Google Drive के ओपर ठीक है at the same time जो मैं notes लिखवा रहा हूँ जो भी मेरे handwritten notes है guys सुनो जो भी मेरे handwritten notes है जैसे जो भी मैं लिखवा रहा हूँ ये सारे के सारे handwritten notes daily basis पे ये भी Google Drive पे upload कर दिये जाएंगे जी हाँ बट इसका मतब यह नहीं कि आप लोग लिखने में काम चोरी करो no see आप लोग अभी 18-20 साल के उपर के लोग हो तो मुझे उस चीज़ का टेंशन लेनी का I hope ज़रुवत नहीं हो कि आप लोग लिख रहे हो की नहीं लिख रहे हो वह एक you have to be दिल से अपने आपको promise करो कि yes करना है दिल से महनत करना है और वहां पे कोई काम चोरी नहीं चलेगी उसके बाद handwritten notes के बाद यहां पे there is a system के google drive पे upload करते हूं मैं schedule के मेरा कितना क्या हुआ है तो कभी आपको future में अगर revise करना है तो यह schedule से आपको पता चल जाएगा कि कौन से day में मैंने कौन सा topic में कौन सा concept में कौन सा question करा है यह इतना detailing तो आपको फिर और कुछ भी करने की ज़रूरत मतलब कुछ और अगर आपको say for example अभी आपने live में attend कर ले आपको चीजे समझ में आ गए आपको revise बहुत time बाद से दो मेने बाद आप revise कर रहे हो और आपको याद आया कोई concept और आपको याद नहीं आ रहे कि अरे यार वो concept मैंने कब किया था कहां पर किया था याद नहीं आ रहे है एक बार revise कर लेता हूं तो आपके पास 100% backup है तो आप क्या करोगे आप जाओगे गूगल ड्राइब के ओपर यह schedule होगा schedule को आप download करके देख लोगे कि अच्छा यहाँ पे day 21 में lecture number 1 में sir ने यह वाला concept और यह वाला question करवाया है समझ में आया guys done यह सारी चीज़े हमारी तरफ से आपको google drive पे provide की जाएगी backup handwritten notes and schedule on daily basis मतब जैसे मेरा chapter हुआ मैं आपको कर दूँगा I mean जैसे मेरा session अपलोड कर दिया जाएगा regularly right so module 1 में कितने chapters है अच्छा module 1 में 7 chapters and module 2 में कितने chapters है बिढ़ा module 2 में 8 chapters ठीक है और अब मैं आपको बता दूँ मेरे पढ़ाने का तरीका जिसके लिए आपने यह lecture join किया है yes and my style of teaching is going to be very very simplistic जो आपको day 1 से ही समझ में आ जाएगा क्या पता है सबसे पहला काम कोई भी चीज करवाने के पहले मैं आप लोग को दूँगा उसके पीछे का एक example और यह मेरे सारे self created example है जो market से connected है जो आप daily life से connect कर पाओ गया आपको लगेगा सर यह तो मेरे साथ भी हुआ है और मैं बोलूँगा क्या आपने तब costing का concept अपलाए किया था आप बोलोगे नहीं सर मैं बोलूँगा अब से अपलाए करना तो यह एक्जांपल एक्जांपल करेक्ट सर्फ 101 परसंट सर्ड डिराइब करना है बट डिराइब करने के लिए concept रता होना चाहिए concept कहां से आता है भाई एक्जांपल से concept कोई उपर आला ऐसे गिराता तो है नहीं चलो concept बन गया चलो गिर जाओ concept बन गया गिर जाओ अग्जांपल कुछ ना कुछ practical example के बदॉलत concept आया होगा उसके बदॉलत फॉर्मुला डिराइब होगा वह एक्जांपल क्या है वह आपको आपका भाई पढ़ाई का पहन दोंट वारे और मैं आपको बोलता हूं मेरे ऐसे होंगे जो लाइफ टाइम तक आप याद रखोगे यह मेरी गारेंटी है इतना आप मेरे पे छोड़ देना lifetime you will be able to remember it in fact मेरा सेशन ही मैं example से स्टार्ट करने वाला हूं and and that's how the tone is going to be set क्या बोलता है public all set तरीका सही लग रहा है लग रहा है अपन लोग इसी साब से करना चाहेंगे अब मेरा next जीज जो मैं आप लोगों को पूछना चाहता हूं your expectations from me as a student देखो अब अपने को अब अपने को आने वाला आने वाला almost two and a half to three months साथ में बिताना है तो मैं आप लोगों को पूछना चाहते हूं आप लोगों कोई क्या expectations है मेरे पास से ये भी तो जरूरी है कि मैं आप लोग से समझ लूँ आप क्या चाहते हैं तो you tell me your expectations your expectations के सर प्लीज ऐसे तो ये चीज तो करवाना ना सर सर ये ना मेरा वीक है तोड़ा इस पे ध्यान देना ना सर anything that you are expecting from me देखो आज मौका है दस्तूर है बोल जोई क्या चाहिए आपको मेरी तरफ से your wish is my command tell me to make lectures interesting at your honor सर हर एक lecture interesting होगा ये मेरी guarantee है and interesting बनेगा इस style से ये बाप को मैं बता सकता हूं so first sir lectures interesting बनाना please टीके lectures को जरूर interesting बनाएंगे second और कुछ और everybody please participate and tell me फिर मैं मेरे points बोलूंगा मुझे क्या चाहिए या आपके क्या expectations होने चाहिए थे homework doubt solving पलक का बहुत अच्छा point है कि sir homework तो दे दो गया आप अगर वो homework में हमारे को doubt आया तो आप solve करोगे ना sir जरूर करेंगे homework doubts solving tell next की sir class में माहौल बना रखे अपन लोग ओके sir lecture interesting बनाएंगे और माहौल भी बनाएंगे उसका attention न लीजिए सर कोर्स इतना सारा है concept हम लोग भूल जाएंगे तो आरिया जी पूछ रहे सर उसके लिए आप क्या करोगे correct उसके लिए regular revision on daily basis तो आपन क्या करेंगे पता है जब मैं next day का lecture start करूँ क्यों न उसके पहले मैं उसके पहले जैसे मैं session start करूँ क्यों न उसके पहले last में जो भी हुआ था last lecture में जो भी हुआ था उसको पहले रिवाइस करवा दू क्या बुलती है राहूर जी क्या बुलती है सही है आरिया जी बरबर so regular revision on daily basis करेंगे तो आप आगे का भूली नहीं पाएंगे हाँ फिर test after chapter complete ओके tests after chapter completion ओके system set हो चुका है next next be an expert like you in costing मेरे जैसे expert बनना चाहते हो पक्का बना दूँगा बस एक चीज़ आप से चाहिए प्रैक्टिस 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 मैं आपके जैसे ही था expert तो नहीं बोलूगा अपने आपको आज भी मैं सीखी रहा हूं मैं आप अपने आपको यह मानता हूं बट प्रैक्टिस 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 ओ यश्यस्वी आज हिट द बूल्जाई सर प्लीज मोटिवेशन देते रहना as students इतना प्रैशर होता है प्लस इतने सारे lectures, lectures, lectures में हम लोग इतने lost हो जाते that कही न कहीं demotivated feel हो जाते है सर कि क्या हम लोग सही कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं yes there will be regular motivations as well handwritten notes बनवा दीजिएगा very well said मेरा एक concept है जिसको मैं बोलता हूं student notes सर यह student notes क्या होता है यह होता है handwritten notes मेरा एक concept है जिसको मैं बोलता हूं student notes it is nothing but handwritten notes जो आपको बनाओगे class के lecture के itself hard concepts को slow सिखाना okay so मैं इधर शुभांकर का easy way में लिखता हूं that to make difficult concepts easy शुभांकर जी आप यही बोलना चाहते हो to make difficult concepts easy done sir study tips so motivation के साथ साथ इधर मैं लिख देता हूं study tips भी आपको देते रहंगा exam के presentation के लिए tips दीजिएगा जो जो test है उसमें वो चीज discuss की जाएगे आप लोगों के साथ इसमें लिए अपको बता रहा हूं खाली मेरे सब्जेक का नहीं हर एक सब्जेक का मैं यहाँ पर आपको tips देते रहा हूं और मैं क्या करूंगा पता है बीच बीच में जैसे मेरा कोई chapter हो गया अपनों लोग एक kind of a quiz जैसा खेलेंगे जापके मैं आपको question बूचूंगा आपको जवाब देना है question बूचूंगा आपको जवाब देना है तो उससे आपका mcq का भी preparation हो जाएगा और उससे आपको भी confidence आ जाएगा चलो I think can I say यह expectation मेरी तरफ से मैं ले लेता हूँ एक बात बोलना चाहूंगा इस चीज के तेरे सारे दुख मेरे मेरे सारे सुक तेरे आज से याद रखना है यह बात जब तक आप chartered accountant नहीं बन जाते तब तक यह सारी चीज़े मैं करवाने का आपके साथ एक प्रण लेता ह आपकी तरफ से मुझे क्या चाहिए आपकी तरफ से मुझे क्या चाहिए मैं आपको बताता हूँ जो किसी नहीं आप नहीं बोला and that is regular communication otherwise है ना lost हो जाओगे हां तो मैं आपको पूछते रहूंगा आपको जवाब देते जाना है अगर वहाँ पे किसी ने जवाब देना पं रेग्यूलर कम्यूनिकेशन है यह मेरी एक्सपेक्टेशन है आप लोग की तरफ से प्लस मैं तो चाहूंगा 100% अटेंडेंस कभी-कभी विमार होगे फिर भी मैं तो चाहूंगा आप अटेंड करो मतलब एक कहावत है मेरे लेक्चर में जो यूजुली मैं यह फाइनल वा जाता है ना फिर आगे का कनेक्शन थोड़ा छूड़ जाता है इवन दो मैं ट्राइ करूंगा कि कनेक्शन के साथ भी कभी आप लेक्चर मिस्करों तो भी आप बैठो और आगे अटेंड करते जाओ फिर भी रहे तो अच्छा है ठीक है तो हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस मुझे चाहिए थर्ड इस प्रेक्टिस थ्रू हूमवर्क एंड टेस्ट यह आप लोगों के हाथ में हूमवर्क मैं दूंगा बट आप करके नहीं आए या टेस्ट में लूंगा बट आपने नहीं दिया तो इन दैट केस इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता तो यह नहीं होना ची है ना तो प्लीज यह तीन चीज आप लोग मुझे कमिट कर दो यह 1,2,3,4,5,6,7,8 कितने डिमांडिंग हो रहे तुम लोग यह आठ चीज मैंने कमिट कर दी ठीक है चाह टन इस पॉजिटिविटी के साथ इस कॉंफिडेंस के साथ यह मजा आने वाला है सब्जेक्ट में टेस्ट में गलतिया हो तो क्लियर कर देना प्लीज जरूर सो इधर अपना जो था ना हंड्रेट परसंट हूंवक्ड डाउट सॉल्विंग में तो वह उदर अपंध्यान लेंगे ठीक है अब यह अपना टोन सेट हो चुका है अब मेरको बहुत मन कर रहा है कि मैं पढ़ान चाहता हूं मैं चाहता हूं कि ठीक है एक एक पॉजिटिव एंवियर्मेंट रहे बट कल से तो पढ़ाना स्टार्ट करने वालो वह बात की गैरेंटी है अब मैं आपको से बता दू कि मैंने इस सब्जेक्ट को कैसे डिवाइड किया है सो सी ये इंटर कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग को मैंने कैसे डिवाइड किया है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ मैंने इसको डिवाइड किया है थ्रू फेज़ नंदनी that we'll discuss मैंने क्या किया बता है मैंने इस पूरे सब्जेक्ट को डिवाइड किया है इन्टू फोर फेज़ जी हां हां येस कल क्लास है न हंट्रिट परसंट क्लास है कल फेज वन फेज टू फेज त्री फेज पूर जी हां फेज वन में आते हैं मेरे टॉपिक्स कुछ टॉपिक्स फेज वन में मैंने कुछ टॉपिक्स को डिवाइड किया है तो यहां पर प्लीज एवरीबडी ध्यान देना एंड दोस टॉपिक्स फॉर मी आर कॉशीट मटीरियल लेबर ओवरहेड्स यह हो गया आपका एक फेज ठीक है एक्जाम में भी आपको रिवाइज इस फेज के हिसाब से ही करना है येस यहार्ट एट राइट सेकेंड फेज में राता है मार्जिनल ठीक है मार्जिनल स्टैंडर्ड एंड बजटरी दिस इस गोंग तो बी अनदर फेज तो यह फेज आप क्यों बता रहे हो सर मैं इसने बता रहो क्योंकि आपको जब रिवाइज करना है ना आप अपना रिविजन इस हिसाब से इस फेज के हिसाब से कर सकते हो येस फिर बात में आता है फेज त्री ठीक है फिर बात में आता है फेज त्री फेज थ्री में मेरे जो चैप्टर्स हैं लास्ट में फेज फॉर तो फेज थ्री के मेरे चैप्टर्स में लिख रहा हूं दे आर कॉस्ट अकॉंटिंग सिस्टम पहले उसे ज्यादा प्रोसेस प्रोसेस कोस्टिंग जोइंट अन बाइप्रोडक्ट्स अक्टिविटी बेस्ट कोस्टिंग अन कोस्ट अकॉंटिंग सिस्टम एंड जो मेरा लास्ट फेज है जिसको मैंने फेज पॉर का नाम दिया है इस फेज विल कवर दर रिमेनिंग टॉपिक्स विच इस यौर सर्विस कॉस्टिंग जॉब कॉस्टिंग यूनिट अन बैच कॉस्टिंग अन इंट्रोड़क्शन तो कॉस्ट अन मैनेजमेंट अकॉंटिंग इंट्रोड़क्शन तो कॉस्ट अन मैनेजमेंट अकॉंटिंग तो फेज वन फेज टू फेज त्री फेज पूर ये चार फेज बना के मिलता है मेरा येस टोटल हंड्रेड मार्क्श विच इस गोइंग तो बी फोर यॉर एग्जमेनेशन और आपको भी रिवाइज मैं आपको बता रहा हूँ आपको भी रिवाइज इस फेज के हिसाब से ही करना है और मैं भी हो सकेगा उत्रा फेज वाइज ही आप लोग को चीजे करवाते जाओंगा अभी क्लियर गाईज सो देखो टोटल कितना चार यहां पर थ्री सेवन फोर इलेवन और फोर फिफ्टीन वाट इट गाईज ठीक है इस फेज के हिसाब से ने को पढ़ना रहेगा दन गाईज चल अब एक लास्टीज बता देता हूं बिफोर वी रप अप फो टोड़े अधा इस गोई तो बी यौर पेपर पैटर जी हाँ पेपर पैटर इस गोई पेटर पैटर इस गोई हंड्रेड मार्क्स इस हंड्रेड मार्क्स में से 30 मार्क्स का है मल्टिपल इस गोई से 30 मार्क्स का है डिस्क्रिप्टिव इसमें केस बेस्ट सिनारियो आएगा जिसमें क्वेस्टिन्स होंगे अफ वन क्वेस्टिन्स ओफ वन और तू मार्क्स इच समझें एग दूसरा है सेवेंटी मार्क्स डिस्क्रिप्टिव सेवेंटी मार्क्स डिस्क्रिप्टिव यह सेवेंटी मार्क्स जो आपका डिस्क्रिप्टिव होने वाला है इसमें I see I can play with few few things इसका मोटा मोटा अगर मैं आप लोग को एक पैटर्न बताओ इन इन देट केस देखो क्या करेंगे वो लोग इसमें आप लोग को options भी दिया जाएगा so say for example 20 मार्क्स का एक question आजाएगा and जो बचा remaining है so what they may do is this also 25 मार्क्स का एक question and जो remaining 45 मार्क्स है उसको 15 मार्क्स into 3 questions करके भी institute कर सकता है so let's see that institute can play within itself तो इसके उपर अपने को कहीं पे भी stick नहीं होना है बस we should know that approximately 30 मार्क्स का MCQ आएगा and 70 मार्क्स का descriptive आएगा and 70 मार्क्स में case-based scenario होगा जिसमें एक-एक दो-दो मार्क के questions institute उचेगा अब ही clear everybody क्या इधर तक सब आपको समझ में आ गई है बाते मेरी टन चार फेज ओके negative मार्किंग है क्या सर MCQ में no negative markings no negative marking in MCQ ठीक है so no negative marking yes okay अब यह phase आज मैं मेरे story पे तो देखो अभी तुम लोग मुझे वो whatsapp करने वाले हो ना क्या whatsapp करने वाले हो अपना नाम and साथ में मिरको एक promise दे रहे हो I am this ready to score 100 marks in cost and FM whatsapp कर रहे हो आप लोग मिरको right यह इसके साथ मैं अपनी story पे डाल रहा हूँ और तुम भी अपनी story पे यह डाल दोगे that this is how our subject is going to be phased out so that यह आप के लिए भी एक reminder है और मेरे लिए भी एक reminder है that yes this is how we are going to approach our subject ले लिया है मैंने google drive वाला जो जब देख रहा है वो तब डाल देगा कोई problem नहीं है डान गाइस पॉसाम simply awesome यह manifestation अपन लोग ने कर दिया है अब इस manifestation से पीछे नहीं हटना है जान लगा देंगे साथ जान लगा देंगे बट आज जो बात कही है आज से एक साल बात जब result आएगा ना सर आपको prove करके दिखा देंगे that yes we have done what we had promised done guys आज के लिए इतना काफी है जैसा मैंने बुला धीरे धीरे लेवल बढ़ाते जाओंगा आज और पढ़ा दिया तो कई overheads ना चले जाए तो इसलिए आज मेरे को बस आप लोग को देना था एक छोटा सा introduction of myself तो आज मैंने क्या करवा इंट्रो आफ मैसेल्फ एंड यू कैन से सब्जेक्ट पैटर्न अपन लोग ने डिसकस कर लिया ओके कल hardcore costing स्टार्ट होने वाला है गाईस तैयार रहना फ्रेश होके आना एक दम and let's do it and जैसा मैंने बोला है तीन चीज आप से communication regularity writing practice चालो time for me to say hasta la vista guys so आज जो भी पड़ा चोटा सा recap आप लोग को करवा देता हूं अपने बारे में मैंने जोड़ा बताया आप पढ़ रहे हैं chartered accounting company secretary first attempt intermediate clear and first attempt chartered से worked with JP Morgan for 4 years teaching at CA intermediate and final level for the last 10 years एक decade से मैं पढ़ा रहा हूं with students ranging from even 100 out of 100 in the subject that we are studying practically आप लोगो हर एक चीज कनेक करवांगा मैं मार्केट से and after every session कुछ नया सिखाऊंगा जिससे आपको भी लगेगा that yes sir मजा आया ठीक है टन मराटी में बाइन थैंक्स कैसे बोलते हैं सला मंदली आभारी आए भेटू या लवकरत्स बरार बोला गया मैं ओके गंडिलवाल जी चलो थैंक यू थैंक यू सो मच यशु गॉरव ननी नंदिनी और मिन सोने नेम्स एंडिबड़ी थैंक्यू सो मच टेकर स्वेक्साइट एक्साइट पर टॉमारो मी तू आपकी सब चीजे गूगल राई पर अप्लोड हो जाएगी दो तिन दिन एड़ेस्ट होने को आपको शायद लग सकता है मेरे साथ नहीं इन जनरल अभी नया टेक्नोलोजी आप लोग ने शायद अडॉप्ट किया हो तो लाइम लेक्चर देख रहे हो या वड़ेवर इस तो तिन दिन लगेगा दो तिन दिन देना पैनिक मत होना फिर सब चीज सेट हो जाएगी मेरे साथ तो कल से आप लोग एड़जस्ट होना चालो हो जाओगे कल के बाद हर लेक्चर का आप वेट करोगे देखना के सर कब हो ले में तनहाईयों में चल वाइए यस लाउकर भेट हुए बाइबाइब और हाँ यह मेरा कमिटमेंट तुम लोग ने सैट कर दिया है तुम लोग का कमिटमेंट मैंने सैट कर दिया है अच्छ बाइबाइब सी ओ थैंक्यू आज से ही वेट है यही सुनना था चलो ठीक है तो मुझे आप लोग प्लीज यह भेज दीजेगा आपना स्टोरी स्टोरी में अपन बढाएंगे यह मैं भी डाल रहा हूं अपनी स्टोरी में माट्यू भारी येस तुम लोग यहीतर ही पोटो लेलो भाई ये इंटर बाई सी ये संकल्प कांश्टिया उया हूं रहा हूं अपना स्टोरी में कांश्टिय搁आ लोग ये लाई देजाएंदू डिंस दर्शाइब लिटा में आपकार में आपकार लिएगता लिए लिएवित्स लिए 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 सकतर लिए अर्ण लिए लिए मिल